नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। कन्या राशि, देवगुरु बृहस्पति वक्री हो रहे हैं। गुरु वैभव, ज्ञान, शिक्षा, ऐश्वर्य, समृद्धि के कारक ग्रह हैं और ज्योतिष शास्त्र में गुरु को शुभ ग्रह, सात्विक ग्रह माना गया है। जब वो 4 सितंबर को वक्री होंगे तब आपके ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, चलिए जानते हैं विस्तार से। वीडियो के अंत तक बने रहें। तो 4 सितंबर शाम सात बजकर उनचालीस मिनट पर वक्री होंगे और गुरु की उल्टी चाल का असर आप पर भी पड़ेगा और 31 दिसंबर सुबह आठ बजकर नौ मिनट तक वक्री रहेंगे, यानी पूरे 108 दिनों तक। तो बृहस्पति एक लाभकारी ग्रह है, हमेशा सकारात्मक फल देते हैं और धन, नौकरी, विवाह के कारक हैं, सुख समृद्धि के कारक हैं, संतान के कारक हैं, वाहन का सुख देने वाले, नए भवन का सुख देने वाले, आर्थिक लाभ कराने वाले गुरु जब मजबूत होते हैं तब देते हैं सब कुछ। तो आपके लिए कैसा रहेगा चलिए जानते हैं। सबसे पहली बात तो गुरु आपके चौथे सातवें भाव के स्वामी हैं। तो चौथे सातवें भाव के स्वामी होकर आपके अष्टम भाव में वक्री हो रहे हैं। तो बृहस्पति का मेष राशि में वक्री होना आपके लिए बहुत अच्छा नहीं है, क्योंकि कुछ मामलों में सावधानी रखने की आवश्यकता है, खासकर आपकी पर्सनल लाइफ को लेकर। अब अष्टम भाव अनिश्चितता का भाव है, यहाँ पर गुरु बैठे हैं, वक्री भी हो रहे हैं, यानी आपकी पर्सनल लाइफ में थोड़ा सा उथल पुथल है, तो हर जगह आपको ध्यान देना होगा, रिश्तों को संभाल कर रखना होगा, खासकर वैवाहिक जीवन को संभाल कर रखें, क्योंकि खुशियों को बिखरते देर नहीं लगेगी, इसलिए 118 दिन बहुत संभल के रहना। घरेलू जीवन पर नज़रें बनाए रखें, पॉजिटिव सोच के साथ घर आएं और इस चीज़ को अगर नज़रअंदाज करेंगे तो आपके कार्य क्षेत्र में भी समस्याएं होंगी। यानी कि शुरुआत आपको घर से करना होगा, घर का माहौल बेहतर होगा तो हर चीज़ बेहतर होगी। अगर आप अविवाहित हैं, विवाह तो तय हो जाएगा, लेकिन विवाह जिससे करने जा रहे हैं आप अच्छे से जांच पड़ताल कर लें, तमाम फैसलों पर एक बार विचार करें, फिर विवाह करें। और दूसरी बात, वैवाहिक जीवन में हल्की फुल्की समस्या है तो जो भी समस्या है, गलती को आप सुलझाइए वहीं पर उसी समय और समाप्त कीजिए तमाम मतभेद को, तब जाकर आपके रिश्ते बेहतर होंगे। माँ के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना है और कहीं भी विवाद ना करें, घर हो बाहर हो, अपनी जिम्मेदारियों को समझिए और निभाइए। तो इस समय गुरु का वक्री होना, घरेलू जीवन में जो भी गलती है उसको आप एक बार फिर से ठीक कीजिए। अगर अपना वाहन मकान लेना चाहते हैं एक बार फिर से सोच लीजिए, क्योंकि विकल्प को खुला रखें, आप जो कर रहे हैं वो सही है या नहीं। आठवें भाव में होना आपके अंदर थोड़ा सा असुरक्षा या भय की भावना को बढ़ाएगा, तो इसका भी ध्यान रखना है। गुप्त विद्या सीखने की तरफ मन रहेगा। पार्टनर के साथ पार्टनरशिप में कोई काम करते हैं, बड़ा इन्वेस्टमेंट अगर करना चाहते हैं तो आप बढ़िया से सोच विचार करें, फिर आगे बढ़ें, क्योंकि समय बहुत अनुकूल गुरु की दृष्टि से नहीं रहेगा। ससुराल पक्ष के तरफ भी बहुत सारी जिम्मेदारियां निभानी होगी, तो ये समय थोड़ा भारी चल रहा है। स्वास्थ्य, सहकर्मी, धन जैसी चीज़ों को इंगित करता है ये भाव, जो आपका अष्टम भाव है। लागत, संघर्ष, अप्रिय कार्य को भी इंगित करता है, यानी मानसिक शारीरिक रूप से तो आप फिट रह सकते हैं, लेकिन तमाम जो कमियां हैं, जो विरोधी हैं, उनसे निपटने के लिए आपको पॉजिटिव एनर्जी भी चाहिए। इसके लिए आप तैयार रहें। और यहाँ पर देखिए, अगर आपको स्वास्थ्य में कोई बड़ी समस्या है, खासकर अगर आप डायबिटीज़ के मरीज हैं या पेट की समस्या है, तो ध्यान रखिएगा। जो व्यवसायी हैं उन्हें भी हर जगह नज़रें बनाए रखना होगा और धन के मामलों में संभल कर। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।